नमस्कार साथ में हूँ नमस्कार पिछले दस दिनों में प्रते एक दिन मेरे मोबाइल में कम से कम 500 कॉल आते हैं 500 कॉल अब 500 कॉल आएगा तो सबसे बात तो कर ही नहीं सकता संभव ही नहीं है कभी उठाता हूँ किसे साथियों का फोन तो जबाब यहीं आता है क्या रेल भाई फोन काहें नहीं उठाते हैं क्या उठाओ फोन जो इंसान हारने के लिए पैदा लिया है जो इंसान ये चाहता था कि वो ये जिन्दगी की जंग हार जाए क्या बात करूं मैं उससे क्या बात करूं मैं जो ये चाहता था कि मेरा आंत हो जाए उसका आंत हो जाए मैं उससे क्या बात करूं जिसके अंदर कोई मान और सम्मान नाम के चीज नहीं है क्या बात करूँ मैं उससे जो अपने आपको बर्बाद कर दे रहा चाहता था क्या बात करूँ मैं उससे क्या बात करूँ मैं उससे क्या बात करूँ बताओ तो जिस इंसान के पास थोड़ी सी नैतिकता नहीं बची है क्या बात करूँ मैं उससे सब कुछ आपके पास था सरकार गलत कर रही थी आप सचाई के रास्ते पर थे लेकिन सरकार ने आपको पराजेत कर दिया लोगतंत्र में मालिक जनता होती है मालिक आप थे लेकिन सरकार ने पराजेत कर दिया पता है क्यों? क्योंकि आप पराजेत होना चाहते थे आप चाहते थे कि आपका अंट तो हो जाए वरना कोई मा का दूध नहीं पिया था जो आपको पराजेत कर देता मेरिट में 30,675 या नौट मेरिट में मेरे साथ ही जो थे क्वालिफाइड लगभग 50,000 कुल मिला करके 80,402 रत्ती भर्म नहीं है किसी साथ जो रत्ती भर्म नहीं है बेसर्मों की तरह घर में बैट करके अपनी बर्बादी का नजारा देख रहे थे लोगतंत्र में एक इंसान अंदोलन नहीं कर सकता मेरे भाई ये बात याद कर लो आपके अंदोलन का वजूद तभी बचेगा जब सभी लोग घर से उतरेंगे अभी भी आप जीत सकते हो लेकि सर्थ बस ये है कि सभी साथियों को दो-चार दिन के लिए पटना किसन को पर उतरना होगा उतारने को तयार हो जवाब आएगा नहीं आंदोलन का एलान होगा तो कुछ लोग जाएंगे तो कुछ लोग क्यों जाएंगे भई जब आपको कोई चिंता नहीं है तो किसको चिंता है किसको चिंता है ये तो बताओ जिसके अंदर नैतिकता नाम की कोई चीज नहीं है जिसका नैतिक पतन हो चुका है वो कभी लडाई में टिक पाएगा कभी नहीं टिक पाएगा जो लडाई में सामिल नहीं होनेगा वो कभी टिक पाएगा मेरे साथ यूँ एक बात याद करना जो अपने आप से गद्दारी करता है न वो सबसे बड़ा गद्दार होता है दूसरे से गद्दारी कर दो वो चलेगा लेकिन अगर अपने आप से गद्दारी करोगे तो आने वाली पिड़िया कभी माफ नहीं करेगी ये बात याद कर लेना मैं तो लाँ हूँ लड़ूँगा मैं जिल गया हूँ जिल जाओंगा मैं संगर्स किया हूँ संगर्स करूँगा और जो भी मेरे साथ ही मेरे साथ कर रहे थे वो करेंगे लेकिन आप बताओ कि आपके अंदर क्या नहीं दिखता है कि आप घर में बैठे रहो और बरबादी करना जारा देखते रहो और संगहर से हम लोग करते हैं आप यूटूब वीडियो देखते हो साले उन लोगों का जिनका कोई योगदान नहीं होता जो कभी आंदोलन में नहीं आते जो STT को बरबाद कर देना चाहता था आप उसका यूटूब वीडियो देखते हो सरम नहीं आता है थोड़ा सा यार उसका कम से कम देखते क्यूं हो वीडियो क्यूं देखते हो वैसे लोगों का वीडियो जो आपके लिए नहीं लड़ता है यूटूब से कोई आंदोलन जीता जाता है तो कोई बात नहीं कई लोग मुझे फोन करके कर रहे हैं क्या निल सरा अंदोलन कर ये अंदोलन तो हम कर देंगे एलान कर देंगे लेकिन आओगे तब ना जब आओगे ही नहीं तो क्या मतलब बन जाता है इस अंदोलन का क्या मतलब बन जाता है क्या मतलब बन जाता है हाजत में बंद होने का क्या मतलब बन जाता है लाटे खाने का क्या मतलब बन जाता है जेल जाने का कोई मतलब है क्या घर में बैठ करके अपनी बर्बादी का नजारा देखोगे क्या मतलब बन जाता है ऐसे संघसका यार इस बात को सोचो सरकार के पास कोई जवाब नहीं है 30,000 लोग अगर हम पटना के संको पर 50,000 मेरे नौट मेनिट के साथ ही अगर हम उतर गए कि तुने बोला था कि सब की नौकरी पकी तो अब हमारी कच्ची कैसे इस विचार के साथ अगर हम पटना के संको पर उतर गए तो कोई मा का दूद पिया है जो हमको पराजित कर देगा कोई नहीं पिया है कोई नहीं पिया है जो हमें पराजित कर देगा लेकिन जब मेरे साथ ही जिनके उपर इतना बड़ा गम का पहार टूटा वो खूद चाहते हैं कि उनका नेश्टनाबूत हो जाए मेरे साथ ही खूद चाहते है कि उनका अपने आपका पतन हो जाए समाप्ती हो जाए तो फिर मैं क्या कर सकते हैं इसके लिए बताओ ना फोन पर बात करने से अंदोलन चलता है कुछ लोग यूटूब पर चूतिया बनाता है रोजाब आप सुनते हो क्यों सुनते हो यार क्यों सुनते हो यूटूब का वीडियो जो अंदोलन में नहीं आता जो आपके लिए लाठी नहीं काता सलक पर नहीं उतरता उसका YouTube वीडियो सुनते हो पाप से गल जाओगे उसका तुम YouTube वीडियो क्यों सुनते हो क्यों फॉलो करते हो उससे लोगों को कम से कम उससे तो छोड़ दो फिर कोई अच्छा काम कैसे करेगा बताओ सब कोई सलव ऐसा हैं चूतिया पंती नहीं करेगा इस बात को समझो मेरे साथ में इस बात को समझो यह बहुत गंभीर बात बोल रहा हूं कोई बात नहीं सब लोग आपस में बात चित करिए क्या करना है आपको जो होगा पहले मैं निर्णय लेता था तो आप नहीं आते थे इस बार आप निर्णय लीजिए मैं आऊंगा सब मिल करके बात करिये तीस हजार असी हजार लोग है पटना नहीं पहुंच सकते तो क्या मत्त बन जाता है अंदोलन का यार कि दूगों चारगों दस्वों से अंदोलन होता है कि है कि कोई बात नहीं कि हम लड़े हैं लड़ेंगे संघहर्ष किये हैं संघहर्ष करेंगे बस यही मेरा विचार था फोन कॉल्स दो दीन को नहीं करियेगा फोन अगर कर रहा होगा तो साम को छे से साथ के बीच में फोन करियेगा बस जैन साथ